ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल व्रत त्योहार टोटके। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं एकादशी व्रत की व्रत विधि। जैसा कि हम सभी जानते हैं, साल में 24 एकादशियां आती हैं, अधिक मास लगने पर वो 26 हो जाती हैं। एकादशी व्रत में जो पूजा विधि किस तरीके से करनी चाहिए वो जानकारी मैं आपको दे रही हूं। एकादशी व्रत कब से शुरू करना है ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी होगी। तो मैं आपको बता दूं कि एकादशी व्रत आमतौर पर जो शुरू करते हैं हम वो अगहन, जिसको हम मार्गशीर्ष महीना कहते हैं, उससे शुरू करते हैं। तो एकादशी व्रत शुरू करने का जो समय है वो बेहद नज़दीक है। देवोत्थान एकादशी के बाद जो अगली एकादशी आती है उसे हम उत्पन्ना एकादशी कहते हैं और माना जाता है कि उत्पन्ना एकादशी से ही हमें एकादशी व्रत को शुरू करना चाहिए और फिर हम पूरे साल कर सकते हैं। और एक खास महत्वपूर्ण जानकारी है जो मैं आपको बता दूं यहाँ पर, एकादशी व्रत साल भर आप कर सकते हैं या संख्या लेकर भी आप कर सकते हैं, लेकिन ऐसा माना जाता है कि जो चातुर्मास के 8 एकादशी व्रत हैं वो हमें नहीं करने चाहिए। वो मैं आपको एक अन्य वीडियो में दूंगी, जो नियम मैं बताऊंगी एकादशी व्रत के। तो इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूं जो एकादशी व्रत की पूजा विधि है। दो एकादशी जैसा हम सभी जानते हैं हर मास में आती है, एक कृष्ण पक्ष की एकादशी और दूसरी शुक्ल पक्ष की एकादशी। तो इस तरीके से ही आप पूजा विधि रखें। तो चलिए मैं आपको पूजा करके दिखाती हूँ कि कैसे आप पूजा करेंगे भगवान विष्णु की, जो इस दिन के आराध्य देव हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताती हूँ कि एकादशी व्रत में हमें किस तरह से पूजा विधि अपनी रखनी है। इसके पहले मैंने आपको सामग्री की पूरी जानकारी दे दी है, उस वीडियो को आप ज़रूर देख लें, क्योंकि मैं उन्हीं सामग्रियों के साथ ये जो पूजा विधि है वो संपन्न करूंगी। तो आप देख सकते हैं मैंने एक पाटा लगाया है, पाटे पर मैंने एक पीले रंग की आसनी देकर भगवान विष्णु को इस पर स्थापित किया हुआ है। पीले रंग की आसनी दी है, उनके लिए फूलों की आसनी भी मैंने दी है। यहाँ पर गुलाबी फूल गुलाब के मैंने लगाया है और उन पे स्थापित कर दिया। आप चाहे तो फोटो ले सकते हैं, प्रतिमा ले सकते हैं। ये तमाम जानकारियां मैंने आपको जो सामग्री की सूची दी है उसमें दी है। तो एक मंडप बार भी आप सजा लें। और ये जो व्रत विधि जो मैं बता रही हूँ दोस्तों, ये मैं आपको बता रही हूँ जब आप पहली बार एकादशी व्रत को शुरू करेंगे उस बार की ये व्रत विधि होगी। आप चाहें तो हर बार जब एकादशी व्रत करते हैं तो इतनी सामग्री अगर आप ना भी ला सके तो कोई बात नहीं है, लेकिन लेकिन जब आप व्रत पहला कोई शुरू करते हैं तो एक विशेष अनुष्ठान होता है, और जब आप उद्यापन व्रत का करते हैं तो ये विशेष पूजा है जब आप पहली बार एकादशी व्रत की शुरुआत कर रहे हो। तो इस तरीके से एक मंडप आप सजा सकते हैं, केले का आप मंडप लगा लें, वंदनवार सजा लें और फूलों से जैसे भी आप सजाना चाहते हैं आप सजा सकते हैं। चांदनी कई लोग तानते हैं, आप वैसे भी कर सकते हैं। और कलश की स्थापना सर्वप्रथम हम करते हैं किसी पूजा में, तो हमने एक कलश की स्थापना, ये दीप कलश मैंने स्थापित किया है। सामग्री मैंने बताई हुई है और दीप कलश कैसे स्थापित करते हैं इसकी पूरी जानकारी एक वीडियो के जरिए मैंने आपके साथ शेयर की हुई है, आप वो देख सकते हैं। एक मुख्य बात जो है बस बता दूं आपको, जो पूर्ण पात्र है उस पर आपको सफेद तिल रखना है जो आप कलश स्थापित करेंगे एकादशी व्रत में या भगवान विष्णु के किसी भी व्रत में। तो कलश स्थापना के बाद सबसे पहले हमें किसी भी पूजा में एक दीप प्रज्वलित कर लेना चाहिए। आगे जो भी आप पूजा करेंगे उसके साक्षी ये दीप देव होते हैं। तो सबसे पहले एक दीप मैं प्रज्वलित कर रही हूं और दीपक के लिए भी और कलश के लिए भी आपने देखा होगा कलश पर हम कलश के नीचे अष्टदल कमल जरूर बनाते हैं। तो ये तिल का, सफेद तिल का ही अष्टदल कमल है और ये जो दीपक के लिए मैंने बनाया है ये भी सफेद तिल का ही है। तो आप एक दीप प्रज्वलित करके, और इसका मुख हमेशा दीपक का आगे की तरफ, देव की तरफ, किसी भी भगवान की जब आप पूजा कर रहे हो उनकी तरफ ना रखें, तो इस तरीके से आप एक दीप रख लें। और अब आप अपनी पूजा की शुरुआत कर सकते हैं। इसके पहले दीपक की पूजा, दीपदेव की पूजा जरूरी होती है। तो किसी भी पूजा में सबसे पहले दीपदेव का आह्वान जब हम करते हैं तो उनकी भी एक पूजा कर लेते हैं। तो आप उनकी एक पूजा करके और आगे की पूजा जो होगी वो अपनी शुरू करेंगे। तो हमने दीपदेव का आह्वान कर लिया, अब हम अपनी जो पूजा है वो शुरू करेंगे। इसके पहले मैं आपको संकल्प बता दूं। जब एकादशी व्रत आप शुरू करते हैं तो सबसे पहले संकल्प लेते हैं और एकादशी व्रत के संकल्प में तुलसी दल का विशेष महत्व होता है। हर व्रत में हम चाहें तो फूल से भी संकल्प ले लेते हैं, अक्षत से कई व्रतों में हम संकल्प लेते हैं, लेकिन एकादशी व्रत में ये देखिए, ये तुलसी दल है, तीन पत्तियां ये तुलसी के पत्तों की जुड़ी हुई है जो कि विष्णु प्रिया है। तुलसी को विष्णु प्रिया कहते हैं। इसके पीछे पौराणिक कहानी है, वो भी मैं कभी आपको बताऊंगी, मैंने बताई है, उस पर भी वीडियो बताया है देवोत्थान एकादशी के ऊपर। तो ये आप तुलसी दल लेंगे किसी भी एकादशी व्रत के लिए जब आप कर रहे हो संकल्प, और एक चाहे तो आप फूल भी ले सकते हैं। तो तुलसी दल और फूल के साथ आप थोड़ा सा जल लेंगे और आपको अगर संकल्प का मंत्र आता है तो आप वो मंत्र पढ़ेंगे, और नहीं तो आप मन ही मन हाथ में इसी तरीके से जल तुलसी दल लेकर भगवान विष्णु के सामने संकल्प लेंगे कि हे श्रीहरि, मैं एकादशी व्रत करने का संकल्प ले रही हूँ, ले रहा हूँ, और मुझे इतने, जो भी संख्या आपने संकल्प की लेनी है, इतने एकादशी व्रत ग्यारह या पूरे साल के आपको करने हैं, तो वो आप संकल्प में ही बोलेंगे और इसके बाद इस संकल्प के साथ आप ये जो जल, तुलसी पत्र और ये फूल है, इसको आप छोड़ देंगे। दोस्तों, इसके बाद जो पूजा है वो शुरू होगी भगवान के स्नान के साथ में। भगवान के स्नान के लिए मैंने पंचामृत की भी व्यवस्था रखी है। तो अब puja vidhi की हमें शुरुआत करनी है। तो शुरुआत आप जानते हैं, हम सभी जानते हैं कि गणपति की पूजा के साथ होती है। तो गणपति को हम अब इस पूजा में शामिल होने के लिए बुला रहे हैं, उनका आह्वान कर रहे हैं। उसके लिए एक पान का पत्ता, ये सुपारी के गणपति बनाए हैं मैंने, और इसके साथ एक फूल, एक द्रव्य, एक सिक्का आप रखेंगे, लौंग, इलायची। ये गणपति आह्वान हम कर रहे हैं और इस तरीके से हम इनको स्थापित करेंगे इस पूजा में। तो हमने गणपति की स्थापना कर ली है। अब हम पूजा की शुरुआत करेंगे स्नान के साथ में। तो सभी देवों का पहले जल से स्नान कराती हूं मैं। शुद्धिकरण सबसे पहले आप खुद से कर सकते हैं और उसके बाद गणपति का स्नान, भगवान विष्णु का, वरुण देव, सभी देवों का आप एक साथ स्नान करते रहें। इसी तरीके से ये जो पंचामृत मैंने बनाया है, क्योंकि मेरे पास प्रतिमा नहीं है, मैं फोटो की पूजा कर रही हूँ, तो ये आप फूल से आप पंचामृत का छिड़काव कर सकते हैं, छींटा दे सकते हैं। सबसे पहले गणपति को, फिर विष्णु देव को और इसके बाद वरुण देव को, और इसके बाद फिर से एक बार जल, जैसा हम पंचामृत स्नान कराने के बाद करते हैं। और भगवान विष्णु को यहाँ पर हम एक साफ कपड़ा आप रखें, जो आप रोज की पूजा में भगवान विष्णु, किसी भी देवी देवता को अगर तौलिया आप रखते हैं उनके पोंछने के लिए स्नान के बाद, तो रखें और उससे आपने उन्हें अब साफ कर लिया है। तो अब स्नान हमने करा दिया है। अब पूजन की शुरुआत करेंगे। अब हम सबसे पहले वस्त्र अर्पित करेंगे और उसके बाद विधिवत आगे पूजन करेंगे। तो गणपति को ये वस्त्र अर्पित किया मैंने, वरुण देव को, कलश में सभी देवी देवताओं का आह्वान कर हम उन्हें पूजा में शरीक होने के लिए आमंत्रित करते हैं। और ये, ये वस्त्र हमने विष्णु देव को अर्पित किया। हालांकि विष्णु भगवान के लिए अलग से एक पीला वस्त्र रखा है मैंने, तो इस तरीके से एक पीला वस्त्र भगवान विष्णु के लिए आप उन्हें पहनाएं।
अब इसके बाद हम तिलक करेंगे गणपति को, भगवान विष्णु को, और साथ ही उनके यहाँ पर नारद जी हैं जो दंपति पूजा करवा रहे हैं, आचार्य पुरोहित, कलश और जो लोग श्रोता हैं सभी को हम हमने यहाँ पर जो ये वरुण कलश है इसकी पहले ही विधिवत पूजा कर ली है और तब स्थापित किया है, फिर भी आप जरूर करें। भगवान गणपति के लिए ये पीला सिंदूर उन्हें बहुत प्रिय है, तो पीला सिंदूर, और इसमें जो ये महिलाएं हैं उनको भी आप सिंदूर अर्पित करें। भगवान विष्णु के लिए कुमकुम, गणपति को हमने पहले ही अर्पित कर दिया है। अष्टगंध है, गणपति को अष्टगंध अर्पित करेंगे, भगवान विष्णु को अर्पित करेंगे। जैसा मैंने पहले ही बताया है कि ekadashi vrat में चावल नहीं हमें यूज करना होता व्रत में, पूजा में, तो ये सफेद तिल का अक्षत है। इसके बाद आप माला अर्पित करें। कमल के फूल मिल जाएं वो अच्छा है, नहीं मिले तो भी कोई बात नहीं है। आप वरुण कलश को भी माला अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर ये दीप कलश है, श्री कलश पे आप आसानी से रख सकते हैं। ये दीप कलश है तो मैं इसे नीचे रख रही हूँ। गणपति के लिए पुष्प और दीप देव पर हमने पहले भी पुष्प अर्पित किया है, फिर से अर्पित कर दिया। इसके बाद किसी भी देव की हम पूजा कर रहे होते हैं तो यज्ञोपवीत हमें देना होता है, तो आप यज्ञोपवीत जरूर प्रदान करें। आप विष्णु देव को यज्ञोपवीत इधर भी रख सकते हैं और चाहे तो आप नीचे भी अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद भगवान विष्णु की पूजा में हल्दी का बहुत विशेष महत्व होता है, तो आप हल्दी की गांठ अर्पित करें।
गणपति की जब भी हम पूजा कर रहे हों तो गणपति के लिए दूर्वा बहुत ज़रूरी है। तो दूर्वा चाहे आप ग्यारह लें, इक्कीस लें, इक्यावन लें, दूर्वा ये उन्हें बहुत प्रिय है। आपकी हर मनोकामना पूरी करते हैं अगर आप गणपति को दूर्वा अर्पित करते हैं। तो गणपति को मैंने दूर्वा अर्पित किया। ये इत्र भगवान विष्णु के लिए गणपति को अर्पित किया और ये कलश देव को। तो इस तरीके से भगवान विष्णु की सभी प्रिय चीज़ें उन्हें आप अर्पित करें। ekadashi vrat में जैसा मैंने बताया है आपको, सामग्री में बहुत विशेष महत्व होता है तुलसी पत्र का। तो जितनी संख्या आपको मिल सके उतनी संख्या आप लाएं। इस तरीके से देखिए जो ऊपर के जो तीन पत्ते ये जुड़े होते हैं, इसमें इसे हम तुलसी दल कहते हैं। और आपको ऐसे ही पत्तियों को कोशिश ये करना चाहिए, ज़्यादा मिलेंगी नहीं, और अगर इन्हें इन्हें अगर आप तोड़ लेंगे तो आगे वृक्ष बढ़ेगा नहीं तुलसी का पौधा, तो इन्हें ज़्यादा ना तोड़े, लेकिन कोशिश कर एक दो ज़रूर लाएं। और इस तरीके से बहुत सारे तुलसी दल, तुलसी पत्र भगवान विष्णु को अर्पित करें। एक ये जो तुलसी दल है मैं उनके माथे पर अर्पित कर रही हूँ। बहुत प्रिय हैं माता तुलसी को अगर हम अर्पित करते हैं तो भगवान विष्णु बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं। और बाकी जो भी आपके हाथ में तुलसी पत्र हो वो उन्हें इसी तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अर्पित करें। मंत्रों का आप जप कर सकते हैं। मंत्र बहुत सरल है भगवान विष्णु का, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस तरह करते हुए आप जितने ये तुलसी पत्र लेकर आए हैं, हर बार चाहें तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र के जप के साथ में आप उन्हें अर्पित करते रहें। बहुत खुश होते हैं भगवान तुलसी पत्रों से, तो ज़रूर अर्पित करें आप भी। भगवान विष्णु को ekadashi vrat में एक श्रीफल आप ज़रूर अर्पित करें, इससे भी भगवान बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। ये उपाय भी मैंने आपको बताया हुआ है। श्रीफल और बादाम के कुछ गिरी, जो बादाम होते हैं उसके कुछ गिरी ekadashi vrat में किसी भी ekadashi vrat के दिन आप लक्ष्मी नारायण मंदिर में जाकर भगवान के चरणों में अर्पित करें। भगवान आपकी हर मनोकामना पूर्ण करते हैं। तो एक श्रीफल आप जरूर अर्पित करें भगवान को। भगवान विष्णु को भी आप पान के पत्ते पर लौंग इलायची देकर उन्हें भी जरूर अर्पित करें। और अब बारी आती है कि ekadashi vrat में भगवान विष्णु को क्या भोग लगाएं। तो देखिए, भोग में पीली मिठाइयाँ, पीले फल, पीले फूल, पीले वस्त्र, सब कुछ पीले होने चाहिए। तो मैंने पीली मिठाई ली है, अब सफ़ेद मिठाई भी ले सकते हैं। तो पीले रंग का भोग आपको लगाना है। ये गणपति के लिए ये मैंने लड्डू लिया है, तो गणपति के लिए आप भोग में उनके सामने एक लड्डू ज़रूर रखें। गणपति को लड्डू बहुत पसंद है, तो गणपति को भोग में हम लड्डू ही अर्पित करते हैं। भगवान विष्णु को शहद का भोग बहुत पसंद है, तो आप शहद का भोग भी उन्हें ज़रूर लगाएं। तो इस तरीके से शहद आप एक पात्र में ले सकते हैं और भगवान विष्णु के सामने अर्पित करें। अगर प्रतिमा रहे तो उनका स्नान कराएं, इस दिन अभिषेक कराएं।
इसके बाद फल, फल में आप पीले फल ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। केले हैं, संतरे हैं, अनार लें। भगवान विष्णु को सिंघाड़ा का जो ये पानी फल है ये भी प्रिय है, तो ये फल आप उनको भोग में लगाएं जो भी सीज़न के मिले। इस सीज़न में अगर आप शुरू कर रहे हैं ekadashi vrat तो ये फल आपको बड़ी आसानी से मिलेंगे, तो इनका आप भोग लगाएं। गणपति को पहले आप भोग दिखाएं, फिर भगवान विष्णु को, फिर कलश देव को, इस तरीके से सभी देवी देवताओं को आप अलग-अलग भोग लगाएं। क्योंकि यहाँ पर जगह की थोड़ी सी कमी है तो मैं एक साथ भोग लगाकर दिखा रही हूँ। आप चाहें तो एक साथ भी लगा सकते हैं, उसमें भी कोई मनाही नहीं है। तो इस तरीके से आपको सभी देवी देवताओं को यहाँ पर भोग लगाना है। भगवान विष्णु की प्रिय चीजें, पीले फल, पीले फूल, पीले वस्त्र, सब कुछ पीला आप ekadashi vrat में जरूर अर्पित उन्हें करें। दोस्तों, इस तरह से जो व्रत विधि होती है ekadashi vrat की होती है, भोग लगाया हमने। अब बारी आती है ekadashi vrat की कथा की। देखिए, 24 एकादशी साल की होती है और अगर अधिक मास है तो 26 हो जाती है। तो इन सभी एकादशियों की व्रत कथा अलग अलग है, तो आप उन व्रत कथाओं का एक संग्रह एकादशी व्रत कथाओं का आता है, 26 एकादशी व्रत कथा, विधि नियम सब कुछ उस किताब में है। तो उस किताब से आप ekadashi vrat की, जो भी ekadashi vrat आप कर रहे हैं, जैसे देवोत्थान एकादशी अगर आप कर रहे हैं तो उसकी व्रत कथा अलग है, आप जैसे तुलसी माता की कथा है, आप उत्पन्ना एकादशी कर रहे हैं तो कैसे माता एकादशी की उत्पत्ति हुई भगवान विष्णु से, उसकी कथा है। इसी तरीके से हर एकादशी व्रत की अलग-अलग कथाएं हैं। आप उन अलग-अलग कथाओं को पढ़ें या फिर सुनें। आप सुन भी सकती हैं, सुनने का भी उतना ही फल होता है। तो दोस्तों, इसके बाद व्रत कथा करने के बाद में आप फिर आरती करेंगे भगवान का। तो दोस्तों, आरती की थाली हमने सजा रखी थी। इस तरीके से 5 बातियों का एक दीपक आप लें या एक बाती का भी दीपक आप ले सकते हैं, उस पर 2 बाती कम से कम लेकिन ज़रूर कर लें। और ये देखिए, ये कपूर है, तो कपूर आरती में ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। और आप भगवान विष्णु की आरती इस तरीके से कर लें। गणपति की भी आरती करें और कलश देव की भी आरती करें। सभी देवी देवताओं का हम इसमें आह्वान कर उन्हें बुलाते हैं इस पूजा में सम्मिलित होने के लिए। तो इस तरीके से ekadashi vrat की जो puja vidhi होती है दोस्तों, इसके साथ संपन्न हो जाती है। और आरती के बाद एक बार फिर से सभी देवी देवताओं का हम उनको जल अर्पित करते हैं।
और दीप को भी शीतल किया जाता है। तो दोस्तों, ekadashi vrat की जो विधि है वो पूजा विधि जो है इस तरीके से संपन्न होती है। और उसके बाद भगवान विष्णु से अपनी जो भी पूजा पाठ में भूल चूक गलतियां कम ज्यादा हुआ है उसके लिए क्षमा प्रार्थना जरूर करें। बहुत जरूरी होता है जब हम कोई विशेष पूजा आराधना कर रहे हों तो व्रत में दोस्तों ये होता है किसी से कम किसी से ज्यादा कुछ ना कुछ गलती हो जाती है, तो ऐसे में जरूरी है एक क्षमा प्रार्थना। तो क्षमा प्रार्थना हर व्रत के अंत में आपको पूजा के बाद करनी चाहिए, तो आप जरूर करें। ekadashi vrat में मंत्रों के जप, जो भी पूजा विधि मैंने अभी बताई, क्योंकि मैं लगातार आपको व्रत विधि बता रही हूँ, पूजा विधि बता रही हूँ, तो मैं वो नहीं कर पा रही, लेकिन जब भी भगवान को आप कुछ भी अर्पित करें तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र के साथ आपको अर्पित करना चाहिए। तो ये पूजा की संपूर्ण विधि है एकादशी की, जो कि आप पूरे साल करते हैं। हाँ, लेकिन इसमें कुछ कुछ नियम ऐसे हैं जो उस व्रत विशेष के हिसाब से बदल जाते हैं, तो आपको वो अलग से अपना लेने चाहिए। लेकिन जो साधारणतः एकादशी की व्रत विधि है वो यही है दोस्तों। तो दोस्तों, घर में इस तरीके से आप भी बड़ी आसानी से इस सरल विधि से एकादशी पूजा कर सकते हैं। ekadashi vrat में जैसे मैंने आपको बीच में भी बताया कि जो पूजा विधि होती है वो सभी 24 या अधिक मास की अगर बात कर ले तो 26 एकादशियों की पूजा विधि यही होती है। हालांकि कुछ अलग-अलग तरह के नियम और कार्य जुड़े होते हैं, क्योंकि हर एकादशी का महत्व और फल थोड़ा अलग होता है। विशेष मनोकामना के लिए कुछ विशेष कार्य भी उन एकादशियों पर किए जाते हैं, तो वो आप उन एकादशियों के मुताबिक जरूर अपनाएं। लेकिन साधारणतः जो आप पूरे साल करेंगे ekadashi vrat, वो इसी पूजा विधि से संकल्प के साथ मैंने आपको आरती और क्षमा प्रार्थना तक की विधि बताई है, आपको इसी विधि से पूजा आराधना करनी है। उम्मीद करती हूँ पूजा विधि का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इससे पहले भी जानकारी मैंने आपको दी है सामग्री क्या कुछ चाहिए ekadashi vrat के लिए, तो उस वीडियो को भी आप देखें। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं इसमें आपको ekadashi vrat vidhi की जो तमाम नियम हैं जो आपको जानकारी में होनी चाहिए उस पर एक वीडियो आपको बनाकर दूंगी। दोस्तों, इस तरीके से आपको पूजा विधि रखनी है और महत्व जैसा हम सभी जानते हैं बहुत ही ज्यादा महत्व होता है, सभी व्रतों में माना जाता है ekadashi vrat श्रेष्ठतम व्रत है और इसी वजह से जो नियम है इसके थोड़े कड़े हैं दूसरे व्रतों से, तो आमतौर पर एक उम्र के बाद ही लोग इस व्रत को करते हैं। लेकिन शादीशुदा जीवन में जाने के बाद अगर आप नियमों का पालन कर सकते हैं तो आप इस व्रत को आसानी से कर सकते हैं। इस विधि से आप पूजन अर्चन ekadashi vrat के दिन करें।
अब जो तमाम अन्य नियम हैं वो मैं आपको अलग वीडियो में दूंगी, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देखें। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिएगा। इसी तरह की तमाम व्रत त्योहारों की जो साप्ताहिक व्रत हैं और जो एकादशी का जैसे व्रत हुआ, पूर्णिमा की व्रत की विधि आगे मैं आपको दूंगी, तो तमाम व्रत त्योहारों की आपको तमाम व्रत विधियां मैं करके आपको आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी आपकी सहूलियत सुविधा के लिए। आगे दोस्तों परिवारों तक भी ज़रूर शेयर करें। अगर चैनल पर नए आए हैं दोस्तों तो ऐसी ही जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ekadashi vrat से जुड़ी हुई या किसी अन्य व्रत से जुड़ी हुई कोई और जानकारी आप चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी उनका जवाब देने की। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। जय माता रानी।